हमारे देश का किसान जन का पोषक है, वह श्रम का देवता है, Annadata है और उसमें ही भारत की आत्मा निवास करती है। ऐसे ही किसानों की प्रगति के लिए हम खेती बाड़ी से जुड़ी हुई बहुत सी नई लाभकारी जानकारियां हर रोज सुबह लेकर आते हैं। तो चलिए कार्यक्रम शुरू करने से पहले देखते हैं क्या है आज Annadata में।
बदलते मौसम में दुधारू पशुओं की देखरेख, पॉलीहाउस में खीरे की खेती अधिक आमदनी कमाने का जरिया। प्रदेश में इन दिनों तापमान में गिरावट आ रही है। कई जगहों पर कड़ाके की ठंड भी पड़ रही है। ऐसे में पशुपालन से जुड़े किसानों के सामने कई समस्याएं पैदा हो जाती है, क्योंकि तापमान में जैसे ही बदलाव होता है पशुओं के स्वास्थ्य और दूध उत्पादन पर इसका सीधा असर पड़ता है। इसीलिए इस समय पशुओं की देखरेख पर विशेष ध्यान देना चाहिए। चलिए इस बारे में जानते हैं कृषि विज्ञान केंद्र जिला दरभंगा के पशु वैज्ञानिक डॉक्टर जगपाल से।
किसान भाइयों, आ, हम आपको बताना चाहेंगे अभी के समय, जैसे कि अभी सर्दी का मौसम चल रहा है, इस समय हमें अपने पशुओं को कुछ ध्यान देना, कुछ ज़रूरी बातों को ध्यान देने की आवश्यकता होती है, जिससे कि जो भी हमारा पशुशाला होता है या गौशाला होता है उसको ऐसे स्थान पर बनाए जहां पर सूर्य की रोशनी पर्याप्त पहुंचे और उसमें पर्याप्त तरीके से हवा पहुंचे। और इस मौसम में खासकर हमको क्या करना चाहिए कि जब हम पशुओं को हमेशा पशुशाला या गौशाला के अंदर बांधना चाहिए और चारों तरफ से उसमें अंदर में जो है पुआल है या भूसा है उससे अच्छी तरीके से एक बिछावन बना देना चाहिए, जिससे कि गर्मी बनाए रखे। अगर इसको हम नहीं बनाते हैं गर्मी अच्छी तरीके से पशु पशुशाला के अंदर, तो क्या होता है कि बहुत सारे ऐसे इक्टोपैरासाइट्स होते हैं या जो बाह्य परजीवी होते हैं जो पशु के शरीर में हो जाते हैं और वो फिर बाद में पशुओं को अस्वस्थ कर देते हैं। दूसरी चीज़ ध्यान में रखने वाली बात ये होती है कि हमारा जो पशुशाला होता है या गौशाला होता है उसकी साफ़ सफाई का हमें बहुत ध्यान देना रखना चाहिए, नहीं तो उसमें रोग बीमारी होने के चांसेस रहते हैं।
सर्दियों में पशुओं को संतुलित आहार देने से जहां पशुओं का स्वास्थ्य अच्छा रहता है, वहीं बीमारियों से भी दूर रहते हैं और दुग्ध उत्पादन में भी वृद्धि होती है। हरे चारे के साथ संतुलित आहार नियमित रूप से कम से कम एक दिन में तीन बार दिया जाना चाहिए। किसान भाइयों, ढाई लीटर दूध देने वाली भैंस को एक किलो आहार देते हैं, तीन लीटर दूध देने वाली गाय को भी एक किलो आहार देते हैं। साथ ही जीवन निर्वाह हेतु गाय को डेढ़ किलो और भैंस को दो किलो दाना मिश्रण अतिरिक्त प्रतिदिन देना चाहिए। इससे पशुओं को सर्दी में बचाव में बहुत मदद मिलती है।
दूसरी बीमारी जो हमारे पशुओं में अक्सर देखा जाता है, जिसको हम लोग बोलते हैं थनैला रोग।
थनैला रोग में क्या होता है कि जो हमारा पशु का थन होता है वो जो है आ, कड़ा हो जाता है और सूजन आ जाता है। सूजन आ जाने में उसमें क्या है कि कभी कभी दूध आना भी कम हो जाता है और थन जो होता है गर्म हो जाता है, जिससे पशु में बुखार हो जाता है। तो इस केस में हमें आ, जो होता है कि ध्यान देना ये चीज़ है कि जो भी व्यक्ति दूध का दोहन करता है या दूध दोहता है उसे अपने हाथों को अच्छे से साफ सफाई करके करना चाहिए, क्योंकि ये जो बीमारी है ये जीवाणु जनित बीमारी है और ये क्रॉस कंटामिनेशन या हमारे जब हम धोते हैं और साफ़ सफाई का ध्यान नहीं रखते हैं तो हमारे हाथों से जो पशु का थन होता है उसमें आ जाता है, तो ये रोग होने के चांसेस रहते हैं। दूसरी चीज़ ये भी है कि जब भी हम दूध दुहें तो पूरा दूध निकालें और उसको जो है दूध थोड़ा सा भी ना छोड़ें, तो ये इस थनैला रोग से हम निजात पा सकते हैं। या अधिक कोई समस्या है तो हमें पशु चिकित्सक से नज़दीकी नज़दीकी पशु चिकित्सक से संपर्क करना चाहिए।
देश के बहुत से किसान भाई खेती के साथ dairy पशुओं का पालन करते हैं और अच्छा लाभ कमाते हैं, लेकिन कभी-कभी पशुओं में एक रोग खुर पका मुंह पका रोग एफ एम डी होता है। ये एक अत्यधिक संक्रामक रोग है। ये रोग एक अत्यंत सूक्ष्म विषाणु से होता है। ये पशुओं में अत्यधिक तेजी से फैलने वाला रोग है और कुछ समय में एक झुंड या पूरे गांव के अधिकतर पशुओं को संक्रमित कर देता है। इस रोग से पशुधन उत्पादन में भारी कमी आती है, साथ ही देश से पशु उत्पादों के निर्यात पर भी प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। इस बीमारी से अपने देश में प्रतिवर्ष लगभग हजारों करोड़ रुपए का नुकसान होता है। खुर पका मुंह पका रोग के लक्षण: मुंह से अत्यधिक लार टपकना, जीभ तथा तलवे पर छाले पड़कर घाव बनना, खुरों के बीच में घाव होना जिसकी वजह से पशु का लंगड़ा कर चलना, मुंह में घावों की वजह से पशु चारा दाना बंद कर देता है। दूध उत्पादन में लगभग अस्सी प्रतिशत की कमी हो जाती है। रोकथाम के उपाय। इस रोग का उपचार अब तक संभव नहीं हो सका है, इसीलिए रोकथाम ही सबसे कारगर नियंत्रण का उपाय है। सभी पशुपालक को अब इस रोग के प्रति जागरूकता दिखाने की आवश्यकता है, तभी इस रोग का रोकथाम संभव है। पशुपालकों को अपने सभी पशुओं को जो चार महीने से ऊपर के हों टीका लगवाना चाहिए और प्रत्येक छह महीने में नियमित टीकाकरण करना चाहिए। रोगी पशु को स्वस्थ पशुओं से अलग रखें। लाल दवा के घोल से पशु के मुंह और पैर को धोने के बाद मलहम लगाएं। पशु में रोग के लक्षण दिखते ही पशु चिकित्सक से उपचार करवाएं। पशु को पूर्ण आहार देना चाहिए जिससे खनिज और विटामिन की मात्रा पूर्ण रूप से मिलती रहे और पशु जल्द स्वस्थ हो सके।
इसके बाद जो तीसरी आ, आ, रोग है वो होता है जो है पशुओं में इक्टो और इंडो पैरासाइट, जिसको हम लोग बोलते हैं बाह्य या अंतः परजीवी। ये रोग जो होता है वो खासकर इसी मौसम में ज़्यादा आता है जब पशु को ठंडक ज़्यादा लगती है। तो क्या होता है कि शरीर में जो है जुएं पड़ जाते हैं या जो है किलनी होते हैं या कुछ ऐसे पैरासाइट होते हैं जो पशु के शरीर में आते हैं और पशु का खून चूसते रहते हैं। धीरे धीरे जो है पशु अस्वस्थ हो जाता है, कमज़ोर हो जाता है और हम जो पशुएं होते हैं उनके जो गाय भैंस हैं उनके दुग्ध उत्पादन में जो है कमी आती है। तो इसके लिए हमें जो है ये करना चाहिए कि प्रॉपर हीट मेंटेन करके रखना चाहिए कि उनको ठंडक ना लगे। और अगर इंडो पैरासाइट है या दूसरी चीज़ ये है इसकी अगर जो हमारा पशुशाला है उसको साफ सफाई करना चाहिए कि उसमें किसी तरीके से कंटामिने किसी तरीके से बाहर से कोई ऐसा कंटामिनेशन नहीं होना चाहिए। इक्टो पैरासाइट है, सॉरी इंडो पैरासाइट है जिसको हम लोग बोलते हैं अंतर परजीवी। इसमें मेनली क्या होती है, पेट में कीड़े हो जाते हैं, जो कीड़े ज़्यादातर लीवर में या पशु के शरीर में होती हैं, जो खून को चूसा करते हैं और बाद में क्या करते हैं, जो भी हम पशु को आहार देते हैं या भोजन के रूप में देते हैं, चाहे हरा चारा है या सूखा चारा है, जो भी हम देते हैं, उसके लिए हमें उसमें क्या होता है कि ये कीड़े जो होते हैं तीस से चालीस परसेंट खुद ही खा जाते हैं, जिससे पशु को जो है आहार की कमी हो जाती है और पशु बीमार पड़ जाते हैं। इसमें कभी कभी हम देखते हैं पशुओं में हमारे पशु जो है होता है जो पैर को झटकने लगते हैं, तो इसका मतलब समझ जाना चाहिए कि हमें जो है हमारे पशुओं में कीड़े हो गए हैं। इसके लिए हमें जो है डीवार्मिंग की दवा देनी चाहिए। तो हर तीसरे डी हर तीसरे महीने पे हमें डीवार्मिंग का जो है दवा करनी चाहिए पशु चिकित्सक के सलाह से।
किसान भाइयों, अभी तक आपने खेती से जुड़ी हुई कुछ उपयोगी